यह RTSY pen tablet है, I'll help you out कि इसको कैसे यूज़ करना है for online teaching अब RTSY tablet जब आप लेंगे, that's the tablet you'll get the pen, आपको pen मिलेगा और tablet मिलेगा आप जब इसको connect करेगे, यहाँ पे left में light जलेगी, तीन बारे blink होगा, then यह stable हो जाएगी you'll again plug in, then यह start हो जाएगा and it'll start to work इसके साथ driver download करने की जरूरत नहीं है, that's a plug and play device, but driver इसलिए जरूरत होता है क्योंकि जो इस पे 5 customizable keys है, उसको align करने के लिए, तो आप normally Amazon पे जाएगे RTSY tablet link खोलेंगे, नीचे scroll करेंगे, तो आपको एक QR code मिलेगा जैसे आप QR code scan करेंगे, वो आपको इस वाले driver page पे divert करेंगे, then अगर Mac user है तो आप Mac का download करेंगे, Windows user है तो Windows का driver download करेंगे और download करने से पहले जो आपके पास box आएगा, इसमें details लिखी हुई है कि आप अपने product को एक साल के लिए 1 year repracement warranty के लिए कैसे register करेंगे तो उनका जो भी customer care number है, प्लीज आप उस पे call करना मत भोगे तो आप जब driver डाउनलोड कर लेंगे, you'll get an option ऐसे करके, आपको graphic tablet शो होगा, and once you open it, तो आपके बासे 4 option आजाएगे तो अगर आप press keys पे click करेंगे, तो ऐसे आपके बास keys के उपर 4 ऐसे-ईस lines आजाएगे तो आपको जो नसी keys पे भी जो भी customize करना है, for example यह आपके बास 5 keys है, आप students को पढ़ा रहे है आप undo, यानि कि eraser या फिर undo आप जादा use करते हैं, तो आप किसी भी keys पे भी set कर सकते हैं, तो for example मैंने इसको खोला, इस पे click करा, then I'll clear string, यहाँ पे control plus Z, जब यहाँ मैं OK कर दूँगा, तो उपर वाली जो key है, उस पे undo set हो जाएगा, same goes for second, second वाले में मैं जैसी खोलूँग Windows on करूँगा, clear string करूँगा, यह हटा दूँगा, then for example मैंने इस पे set करना है, सिरफ Z, या मैंने इस पे set करना है eraser, तो eraser के लिए हो गया E, तो मैं सिधा E इस पे set करूँगा, E, and then मैं इस पे OK करूँगा, तो यह eraser set हो जाएगा, तो जब भी यह मैं बटन प्रेस करूँगा, यह वही shortcut काम करेगा, अब हम इनको 3 software में कैसे use करेंगे, जो कि है powerpoint, word और आपका PDF, पहले मैं आपको दिखाता हूँ powerpoint में कैसे word यूज़ करेंगे,